To Agrigyan the untold. जैसे कि आज के न्यूज़ में आपने देखा होगा, आज डेट है twenty three five twenty twenty one. ठीक है, आज के breaking news ये है कि जो ट्वेल्थ के एग्ज़ाम होने वाले थे, मैंने कल ही आ, रात में आप लोगों को बता दिया था स्टेटस के ज़रिए। तो जो एग्ज़ाम होने वाले थे वो ऑनलाइन मोड पे या फिर घर ले जाकर करा जाना था। तो आज कंफर्म हो गया कि बारहवीं जो है, ट्वेल्थ के जो पेपर हैं वो कैसे होंगे, आपके घर जाकर होंगे, मतलब कि आपको आंसर शीट्स दे दी जाएंगी और आपको घर ले जाकर लिखना होगा। एक पेपर के लिए आपको पाँच दिन का टाइम दिया दिया जाएगा। जैसे कि अगर आपने एक जून को अपनी आंसर शीट घर लेकर जा रहे हैं तो आपको छः जून तक आपको अपनी आंसर शीट सारी एक साथ जमा करनी होगी, वरना आपको एबसेंट माना जाएगा और उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाएगा। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना होगा। तो ये सारी चीज़ें तो आपकी साफ़ हो गई हैं और इसके नज़रिए से आपको जो भी गाइडलाइंस दी जाएगी उसको आपको फॉलो करना होगा और अच्छे से हर एक चीज़ को बारीकी से ध्यान रखना होगा। वैसे ये फ्री एंड फेयर एग्ज़ाम तो हुआ नहीं, इसलिए आप याद रखेंगे कि एंट्रेंस ऐसा ना हो, क्योंकि एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए अब आपको तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर इस हिसाब से अगर पेपर हो रहे हैं तो ये तो कंफर्म है कि आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम होंगे। कब होंगे ये नहीं कहा जा सकता, लेट से होंगे बट होंगे, ठीक है ना। तो आगे से आप अपनी तैयारियों को और अच्छा कर लीजिए, अभी से आप प्रिपेयर हो जाइए ट्वेल्थ एग्ज़ाम के लिए, अपने एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए, जो भी आप जिसकी जिस फील्ड में तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आज की खास खबर में यही था कि बारहवीं के एक पेपर के लिए परीक्षार्थियों को मिलेंगे पाँच दिन, यानी कि एक पेपर के लिए आपको कितने दिन दिए जाएंगे, पाँच दिन दिए जाएंगे। मैंने आपको बताया जैसे कि अगर आपने एक जून को पेपर आंसर शीट लेकर गए हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, छः जून तक आपको सबमिट करना है, वरना आपको एबसेंट माना जाएगा। और भी कुछ बातों का यहाँ पे ध्यान रखने के लिए कहा गया है। सिग्नेचर लिया जाएगा, आपको अपने से ही लिखना है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो दूसरों से अपनी आंसर शीट लिखा देंगे, ये सारी चीज़ें तो होंगी ही, बट आप भी याद रखें, ऐसा ना करें क्योंकि इन सारी चीज़ों को नोटिस किया जाएगा। तो wish you all the best to all of you twelfth students and be keep studying. Okay, thank you.